हेलो हेलो फ्रेंड नमस्ते कैसे हो अब सभी उम्मीद करती हूँ सभी अच्छे होंगे और ये मेरा ब्लोग आज ही जाएगा तो बस पूरा देखे ब्लोग और चैनल पर नीव हूँ तो चैनल सस्क्राइब कर लेना वीडियो अच्छे लगी तो लाइक सेयर करना और ये मैंन सब्सक्राइब कर देखती हूँ तब जाके समझ में आती है तो मंगाती हूँ तो मुझे प्राइज भी अच्छा लगाता और वैसे भी कपड़े में बहुत अच्छी है कंप्टेबल है आप लोग सोचोगे कि अभी सर्दी हैं और गर्मी की ड्रेस तो बस सर्दी भी यही क घी आया है नहीं तो वैसे नहीं आता और क्योंकि मॉन्निंग में हो जादा है मेरे पास बहुत काम और इसलिए मैंने सुचा कि चलिए साम कोई खतम कर लेती हूँ उसको तो बस गर्म पान डाला और थोड़ा हास से वह ऐसे चलाई ब्लेंडर से चलाई और घी अच्छे से आ गया उसके बाद में यह घी को मैं निकाल लूँगी और मैंने यह बाला जो ट्रक्षू टलाई थी अभी यही प्यान रखाया पर इसमें ठंड नहीं जाती है मतलब हलका ऐसा है कि थोड़ा बहुत हलके फुलके हुआ या कहीं वैसे बर्जिस पर गयारा करना हुआ कोई भी उसके लिए ठीक है तो यह देखे मैं निकाल लेती हूँ गी और इसको अभी गरम कर लूँगी और पनीर भी बनाऊंगी इसमें से तो बस घर का गी इसी तरह से मलाई मैं निकाल क कर लेती हूँ और बस सहर में और गाउं में यही हो जाता है ना कि गाउं में भैस वागरा को होता है वो भी करते हैं पर हैं मतलब यह के फुल क्रीम दूद लो तो उसमें मलाई अच्छी खाशी पड़ती है तो उससे घही निकल आता है और डेली डेली इतनी मलाई कोई हुआ निकल जाती है तो बस मैं बहुआ निकल कर रख देती हूं और यह कि कि तना सा घी निकलाया है घरका अच्छे से हो जाता है और अच्छे से खालेते हैं हम पूज बगईर में भी चलता है तो और इसको अभी ठंडे पानी से तोँगी क्योंकि गर्म पानी से निखा लिया ना थोड़ी सी पतली सी ओ गईे और थंडे पानी से अच्छे से जंबी जाएगी दोगे अच्छे से इसका जो भी में दूढ़ मठा सा है सारा निकल जाएगा तो ऐद की घी मैंने गर्म करने के लिए रख दिया है और साम को विश्च में इतना काम हो जाता है बहुत ज्यादा और क्योंकि अब यह चल लिए इसमन की तविए खरा तो इसकी बज़े से और सौरी अवाज आएगी थोड़े सी उसके बज़े से बहुत सारा काम हो जाता है तो यह देखे मैं साथ के साथ साथ भी करती जा रही है साफ हो गया है और इधर दूद मगाऊंगी फुल क्रीम आदा केची दूद मगाऊंगी तो इसमें डाल के पनी निकालूंगी क्योंकि फुल क्रीम बैसे तो मेरे पास रखा है जो मलाई निकाल लिया वो रखा है तो फिर उसमें से इतना अच्छा पनी नहीं निकलेगा निकल तो आएगा पर इतना अच्छा चिकना यह आला नहीं निकलेगा तो मैं फुल क्रीम दूद मगाऊंगी और उसको तो यह देखे रा उंकिन चावल और पुला बना रही हूँ तो इधर मैंने खड़े मसाले तेल करम किया उसमें जीरा और खड़े मसाले डाल दिये हैं उसके बाद प्याज काटी थी लंबे फीच में तो ये प्याज भी डाल दूगी और साबत हरे मिर्च भी डाल दूगी तो ये देखे मैंने गोवी काटके रखा था आलू मैंने डाला नहीं है गोवी और हरी मटर बस यही डालूंगे दूजी और सर्दी में मटर वगएरा अच्छी होती है और डाल के खाना अच्छा लगता है तो इधर मैं सबजी अच्छे से बून गई थी उसके बाद मैं मसाले डाल दिये थे और ये वड़े, जू पनीर में पानी निकला था वही डाल के मैं गरम था तो इधर ही कड़ाई में घह अर हम हंऻगा तो इधर मैं ये दूनि हैं तो इह देखिए इधर मैंने चावल सब्जी मसालीसारे डाल जाल दिये पारद्य मिर्जी पारा इदर चावल डाल दीया हैं चावल व्य थे पकाले काफ़ी देशं़ देयर द च्छोटा वाला और डेर ग्लास चावल थे ते ते न ग्लास पानी डालेंके इस ते देन दालेंगे इस में देखाले और यह इसमें लगा ले दिए 10 और यह देखिया भी इतने सारे बर्तन हैं और मुझे भी paradn man pipeline को हात देना बहुत मुश्किल होता है बहुत मुश्किल positive तो एक साथ में तलब सام की शाए बगर के वी थे तो मैंने 100 बर्तन कर लिया हैं थोड़ थोड़ करके नहीं किया थे मैंने सचा एक साथ कर लूँ और यह देखिए इसमें सीटी आ भी गई और मुझे कम करते करते बिध्यान नहीं रहा कि एक सीटी आ गई इसमें और उसके बाद में फिर मैंने इंसे पूछा यह बढ़े दोधर कि इसमें सीटी आ गई किया दब दूसरी सीटी बंद कि मैंने महीने बनी पर मसाली सारे खल गए तो मैंने सूच आ मसाली ने फत्वक्त में ना लग डाल दिया मैंने इसमें सर्दी की काम करते-करते उसमें धृहन रहता है थंड को थंड लगत जयादा हात वमें तो इधर बस मेरे बर्दन वगरा सबको साफ हो गए अच्छे से ऑ तो इसका प्रैसर निकर जाएगा तब दिखाते हूं आपको कैसे बने साज में बहुत अच्छे लगते हैं और गरम-घरम सरदी में कोई भी चावल और यह कुछ भी है गरम-घरम खाओ तो बहुत ही टेस्ट आता है इसमें बहुत अच्छे लगते हैं तो पनीर को भी निकाल बनाओंगी एक एक खालेंगे सब्जी रखी है गोच्छ तो इसके लिए ज्यादा नहीं बनाओंगी और वैसे तो आटा उठागे रख सकती थी फड़ सोचाएं कि सुवए से रखा है तो अब साम तक क्या रखना चलिए अभी इसको मैं लगा देते हूं ठीकाने तो यह देखिए मैं बनारीं परांठे और तो यह देखिए परांठे भी सेख चुके हैं मतलब एक रह गया है और बस साम का खाना आज डिनर गई है तो कभी कभी ऐसा ही कुछ बना लें दूए थोड़ा होती रस चावल खाके रह जाते पर सुचाएं कि नहीं तो एक अगर दो स्वेंट बाइस एक ही तबीयत खराब बहुत मुश्किल हो जाती है सच में बहुत मुश्किल हो रखी काम में भी साहरा बहुत लगवाते थे और वैसे भी बहुत तो बहुत मुश्किल हो रखी है पर सब कुछ यह सोचते हैं लोग के सहर में काम नहीं होता है खानी बिने का काम है और वैसा ही है सच में बहुत हो तो पानी करके तबे पर रख्याइंग गरम हो जाएगा और आप भी खालेजिए यह बैठ गई में खाने के लिए तो वीडियो अच्छा लगा है वो तो लाइक सेयर करने न और बहुत कम सपोर्ट मल रहा है वीडियो पर तो पता नहीं क्यों मिल रहा है तो प्लेस आप लोग कि और अब इन लुगों के निकालके दे दिये हैं और अपने फी ले ले लिती हूं और अभी अजी करम अगरम भाब निकल रही आभी और गर्म अच्छे लगता हैं तो अधेर हॉल बेट के क्यूंकर तीवी चल रह रही है चटाइब ब dif Makes बागा शाय देए देश्कर जाना झाल झाल